दोस्तो हम सभी घरों में वासिंग मशीन का असिस्तेमाल करते हैं ऑ जाहता है बहुत से लोगों के पास फुली आॉटमेटिक वासिंग मिशीन रहता है जिसके आंदर, PCV呀ak्शो का सीमाल किया जाता है यानि कि programable control इसके अंदर circuit होता है और यह automatic drive करता है हमारे washing machine को तो इसके अंदर कुछ ना कुछ problem आ जाता है तो वो problem आज हम इसको test करेंगे ये मेरे पास एक PCV है जिसको मैंना अलड़ी जो है check करके इसको rectify किया है PCV को और पहले इसके अंदर problem था IC का तो इसको check करके IC को replacement किया गया है और ये IC जो है इसके अंदर डाल दिया गया था नया और अब हम इसको check करेंगे और दूसरा जो PCV एक और है जो non working है और जो हमारा जो है खराब है machine में तो दोनों को हम compare करेंगे और बताएंगे इस वीडियो के अंदर कि आप कैसे घर पर या कैसे आप PCV को आप जो है repair कर सकते हैं सही कर सकते हैं टेस्ट कर सकते हैं तो मैं इसमें सबसे पहले जो है series board ले रहा हूँ testing के लिए और instrument में जैसे screw driver है, plier है, tester है और आपका cutter है और most important thing is the multimeter for voltage output checking तो आईए हम आपसको test करते हैं और series board जैसे मैंने बताया आपका मैंने इस्तिमाल करूँगा इसके अंदर testing के लिए PCV के लिए तो इसके अंदर आप देखेंगे कि जो PCV है जो main दो इसके अंदर connector लगे हुए है white और black तो यह black color वाला जो है neutral रहता है white वाला जो है आपका इसके अंदर power supply यानिकी face की supply होती है तो इसमें DC एक सॉरी एक के अंदर हम neutral लगाएंगे दूसरी के अंदर हम face supply देंगे series board से तो यह wire मैंने लगा दिया है एक मैं एक wire लगा दिया है दूसरे में दूसरा wire लगाएंगे हम इसको चेक करेंगे supply को और देखते हैं कि इसके अंदर जैसे आप connectivity इसका continuity ठीक है बोड का यह नहीं है तो जैसे अब देख मैं देख रहा हूं कि इसके अंदर हमारा जो है series में जो वर्ब लगा हुआ है testing के अंदर वो glow नहीं कर रहा है और इसके अंदर पावर भी नहीं आ रहा है एक इसके अंदर LED पावर होती है इसको मैं लगा देता हूं पहले wire को फिर मैं आपको दिखाता हूं कि वो glow नहीं करता है देख मैं आप पावर इसके अंदर क आप देख सकतेंगे कि इसके back side में protesa में stay tested में glow कर रहा है power जहां से इंग जा रहा है कि तो हमारे machine के नदर जा लोता है दो वाय यूज हो ते black color जो है आपका black and blue आपका neutral के लिए यूज होता कोई LED वर्ड नहीं कर रहा है ग्लू नहीं कर रहा है यह PCB आपका पूरी तरीके से dead है there is no function तो इस प्रिकार से हम मसीन से निकाल करके इसको PCB को test कर सकते हैं और यह वो PCB है जो मैंने रिपेर किया है चेक किया है ओके है और हम मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ कि कैसे हम PCB को पहले हम चेक कर सकते हैं series board में तो इसको भी हम दोनो टर्मिनल जैसे black वाला और white वाले में एक टर्मिनल इसका AC की supply हम black वाले में देंगे एक white वाले में देंगे तो एक से सप्लाई हो गया एक निटल सप्लाई हो गया और हम हम इसकी पावर को अन कर देंगे वोड को तेकि यह वल्प गलो कर गया है यानि कि इसकी supply के अंदर चली गया है उसमें गलो नहीं कर रहा था पहले PC में और आप जहां पे इंडिकेटर भी देख सकते हैं LED में जहां पे गलो कर रहा है यानि कि पावर सप्लाई आ रही है और बाकी के LED भी जो है आपका पंक्शन कर रहे हैं जल रहे हैं अब हम इसके on-off button को use करेंगे, on-off button से भी चेक करेंगे, वाकी के function को भी चेक करेंगे, जैसे हमने on-off button दबा रहे हैं तो देखिए इसके इंदा पारी पावर आता है और ये सारा ग्लो करता है, कुछ इसमें output sensors ऐसे होते हैं, output कि जैसे पानी का sensor होता है, अगर पानी नहीं है तो ये आपका blick करेगा, जैसे आगे नहीं चलेगा, ये बंद हो जाएगा, तो this is not the problem, ये output और input जो आपके sensor है machine के, उसके output को उपर हैं, जब उसको पानी का level find होगा, या machine close है, ये sensor इसको find तो ये proper working करेगा, उसमें कोई problem, अब ये connectors, जितने भी output आप दिखाए दे रहे हैं, मतलब pin के, इसके output को भी मैं check कर लेता हूँ, multimeter से, इसके voltage वगरे को, इसके voltage output आता है, इस पे से, ये output जो है, इनके connectors के जाते हैं, हमारे जो washing machine में drives हैं, motors हैं, आपका brake motor है, आपका, इसके लावा, आपका, ये water leveling के लिए रहता है, motors, drive बगरा, कुछ sensors होते हैं, sensors के लिए हो सकता है, कि आपके पास 220 volt की supply ना होका, कि कुछ कम voltage होते हैं, वो supply इसमें से निकलती है, उसमें जाती हैं, sensors के अंदर, तो ये सारे outputs हैं, मैं चेक कर रहा हूँ, और इसके अंदर supply जा रहा है, यानि कि मेरी PCB जो है, इसमें outputs ही दे रही है, निकल रहे हैं, जितनी connectors हैं, इसके सारे outputs को मैं चेक कर रहा हूँ, जौ कर सी, मुलती मेरी से, तो ये सारे मुदर कर से रहा हूँ, पर से निकलती हैं, फारे selectory तो दिकलती है, तो पर सचांपा बार से क्यांता हैं, अनिकलती हैं रहा है, यारीत सारे बार, कि यह पीचीवी मेरा जो है ठीक है और इसमें आउटपूट बिल्कोल सही है और इसको चेक करने के बाद में अब हम इसको जो है मसीन के जो आउट है और इसके साथ माउंट कर देदे हैं और फिर उसके साथ बाद में ये मसीन के साथ मैं फिट्मेंट होता है तो ये वो प्लेट है जो मसीन के साथ मैं LG मेरा姐 मसीन है फ्रेंट लोडिंग also yet वि इस प्लेट के ऊपर ये PCV जो है फिट रहती है और आफ्टर टेस्टिंग अब मैं इसको इसके साथ मैं फिट कर दूगा और फिर हम इसको जो है मसीन के साथ मैं फिटमेंट करेंगे आप चाहें तो इस प्लेट पर फिट करने के बाद में PCV को दुबारा से चेक कर सकते हैं जो बटन आउटपूट बटन दिये हुए हैं इसमें उनको प्रेस करके एक बार प्रॉपर तरीके से जो भी लेचे सेंस के अंदर तो इसको साइस से बिठाईएगा तो नहीं तूट सकते हैं वो ब्रेक हो सकते हैं और उसके बाद में जो इसक्रू जहां से आपने निकाला है उस इसक्रू से जिसको हम फिक्स कर देंगे और फिर उसके बाद में दुबारा से इसकी पावर सप्लाई दे करके इसको चेक कर लेंगे और देन विल फिट दिस पीचीवी तो आवर वासिंग मस्याइगा तो यह जैसे वीडियों वीडियों में मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से हम अपने पीचीवी को चेक कर सकते हैं या हम कोई दूसरा पीचीवी लेके आये हैं सेके एंड या नया पीचीवी इसको चेक करके मसीन में कैसे लगाना है तो मेरा एक दूसरा वीडियो है जिसमें मैंने दिखाया है कि हम कैसे एक पुराने PCB को नई PCB के साथ में रिप्लेस कर सकते हैं और अपने मशीन को करन कर सकते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं और रिफ्रेंस की तो यह PCB हमारा फिट हो गया है मशीन के लगाने के लिए थैंक्स पॉर वाचिंग दिस वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसको सकते हैं और अबेर शयर अधियो इसनी एड़ भी आप जर ते शुक्राइब दिस शैनल थैंक्स वीडियो